बुरे इरादे से सच बोला जाए तो हर किस्म के झूठ पर सबकत ले जाता है। सच्चाई दुनिया में सबसे कीमती चीज़ है और हमें इसके मसरफ़ के बारे में गौर फ़िक्र का काम लेना चाहिए। जो जवानी और बचपन में मुती हो, वो बुढ़ापे में मती होता है। जो इब्तिदा में फरमान रहकर आखिर में तौबा करे, वो मती हो जाता है। लेकिन कमाल तहज़ीब और हिकमत इसको देर के बाद हासिल होती है। जिनके दिल साफ होते हैं, वो कभी भी किसी की खुशामद करने पर राज़ी नहीं होते। ख़राब आदतें भी इसी तरह बढ़ती और फूलती हैं, जैसे चश्मों से नदी और नदी से दरिया। जब तक काफ़ी और कामिल लियाकत नहीं रखते, किसी मुश्किल अमर की बहस में ना पड़ो। वक्त का एक लम्हा भी बेकार ना जाने दो। सबसे बड़े फजूल खर्च यही है। बदन के सबसे अच्छी वर्जिश चलना, तैरना और घुड़सवारी करना है। इनमें से किसी एक पर एक घंटा सर्फ कर देने से आपका जिस्म चुस्त रहेगा और आपका दिमाग भी खुलेगा। इबरत हासिल करने के लिए कब्रिस्तान से बेहतर और कोई जगह नहीं। वक्त ही ज़िंदगी है, इसकी कदर कर और उम्र की गनीमत समझ। गफलत से बेदार हो और होशियारी से मैदान अमल में कूद जा। अगर तुम मुताले से मायूस नहीं, पहले ही तबीयत पर जबर करके ही शुरू करो, फिर वो खुद तुम्हें अपना गरवीदा कर लेगा। औरत की नेकनामी से ज़्यादा कोई चीज़ नाजुक नहीं। इंसान से वाबस्ता तमाम चीज़ों में बैक वक्त सबसे ज़्यादा खूबसूरत चीज़ भी है और सबसे ज़्यादा नाजुक भी। दौरान जमा नफ्स ढीला हो जाए तो खीरे का छिलका नफ्स पर मसल दे, नफ्स बांस जैसा सख्त हो जाएगा।
आज़ादी में हज़ारों हुस्न हैं जिनके बारे में ग़ुलामों को चाहे वो कितना ही मुतमईन क्यों न हो, कुछ खबर नहीं होती। इंसानी अज़मत और मुसर्रत के लिए आज़ादी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। Duniya Mein Jisey Dekho Dolat Se मोहब्बत रखता है, खुदा का नाम कोई नहीं लेता। दुनिया में अपना और पराया कोई नहीं, जो किसी को अपना समझता है वही अपना, और जो पराया समझता है वो अपना होने पर भी पराया है।